और खबर है हर्दा से जहां मद्ध प्रदेश के सीम डॉक्टर मोहन यादव बुधवार को वहां पहुचे जहां उन्होंने सिविल अस्पताल में हर्दा हादसे के घायलों से मुलाकात की सीम डॉक्टर मोहन यादव ने हर्दा हादसे के घायलों से मुलाकात कर उनका हाल चाल जाना इस दोरान सीम यादव ने कहा कि हर्दा के गंभीर हादसे में घायलों को मद्ध प्रदेश सरकार की ओर से आर्थिक सहायता प्रदान की गई है वहीं उन्होंने घायलों को आर्थिक सहायता मुहाया कराने में लापरवाही बरतने वाले जिम्मेदारों के खिलाफ ठोस कारवाई की भी बात कही है मैं आज हरदा में कल के हाथसे में जो घायल भाई बेन हुए उनसे मिलना आया था और करीबन करीबन कल गात्तो में अधिकांज संक्या सबसे वड़ी संक्या में भूपाल में थी जिससे कल गात्तो में मिला था इस पकार से हम सब को जानकारी है कल जैसे ही मैं केबिनेट में जानकारी है मैंने इमिजेट मैंसे मंत्री जी को रवाना के दर आउड़ पताफ सिंग के बाद में और हमने अभी तक जो एक तरह से गंबीर हाथसा भी है लेकिन मुझे लगा कि मुझे खुद को जाना चीए हरदा में इसलिए सोयम यहाया भी हूँ और यहाँ घायलों से मिलने के बाद उनको सासन की जो भी यह था योग मदद है वो करने के साथ साथ हम कोशिश कर रहे हैं कि अभी यहाँ के बाद जो मुरतिक परिवार है उनसे भी उपर मिला था एक आट परिवार में बेटने भी जाऊँ और इस पार्ट का इंस्पेक्शन करने के बाद जो टीम हमने अजिकटित की है वो जो रिक्मेंड करेगी निश्य दूरूप से थोस कारवई ऐसी होगी कि इन लोग याद रखेंगे न्यू वीडियोज की अपटेच पाने के लिए सब्सक्राइब करें इंडियन न्यूज को और बेल आइकन को दबाए ये है इंदू ब्राडकास्टिंग प्राइवित लिमिटेट और आप देख रहे हैं इंडियन न्यूज हर पल हर शन हर सच